कांग्रेस पार्टी ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है कि दिल्ली पे लाए गए ऑर्डिनेंस का वो विरोध करेंगे पार्लियामेंट के अंदर और इसके बाद ही आम आदमी पार्टी ने भी साफ कर दिया है कि वो कल की जो विपक्षी दलों की बैठक होने वाली है उसमें जाएंगे। और मेरे साथ दिल्ली कांग्रेस के उपाध्यक्ष मुदित अग्रवाल जी हैं। अग्रवाल जी, आप कैसे देखते हैं, पहले ये शर्त लगाई गई कि आप जब तक सपोर्ट नहीं देंगे ऑर्डिनेंस पर तब तक हम अपना स्टैंड क्लियर नहीं करेंगे, हम नहीं जाएंगे, और अब जब कर दिया गया है तो उनकी तरफ से कहा गया है कि कल की बैठक में हम शामिल होंगे। आप दिल्ली के उपाध्यक्ष हैं कांग्रेस पार्टी के, आपके सामने जो सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी है वो आम आदमी पार्टी है, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, हमारे लिए सबसे पहले देश है, पार्टी से ऊपर भी देश है और कांग्रेस ने हमेशा देश की राजनीति की है। कांग्रेस का स्टैंड हमेशा से सेम था, आज भी उसमें कुछ नहीं बदला है। हमने ये कहा था जब पार्लियामेंट सेशन आएगा जो अब 20 जुलाई का है, उससे कुछ दिन पहले हमारी कांग्रेस की स्ट्रैटेजी कमेटी की मीटिंग होगी, उसमें हम डिसीजन लेंगे। वो मीटिंग कल हुई। उसके बाद आज वेणुगोपाल जी जो हमारे general secretary in charge organisation है, उन्होंने ये कहा कि कल जो स्ट्रैटेजी कमेटी की मीटिंग हुई थी उसमें ये डिसीजन हुआ है कि हम बीजेपी ये जो अध्यादेश ला रही है उसके विरोध में है। उसकी बड़ी सिंपल सी वजह है, जो बीजेपी मोदी के अंडर और वैसे भी बीजेपी एक तानाशाह रवैये से काम करती है, वो जो ऑपोजिशन रूल स्टेट्स हैं उसको गवर्नर्स के थ्रू कंट्रोल करना चाहती है। तो ये तो हमारा प्रिंसिपल स्टैंड शुरू से रहा है कि जो हमारी, जो भी हमारी स्ट्रैटेजी होगी हम आ, पार्लियामेंट सेशन से कुछ दिन पहले रिवील करेंगे, वो हमने कर दिया। इसमें जो केजरीवाल जी ने अल्टीमेटम दिया था उससे कोई मतलब नहीं है, वो तो एक महीने से कह रहे थे करो करो करो। हमने जिस समय पे हमें जो डिसीजन लेना था हमने वो लिया।
आपने ट्वीट में कहा कि वो डिरेल करना चाहते थे पूरी ऑपोजिशन बैठक को,
मेरा ये मानना है और केजरीवाल ये नहीं, आप दिल्ली में किसी भी कांग्रेस से पूछेंगे कि इनकी नीयत पे शक है। देखिए, जब बीजेपी कांग्रेस की सरकारें गिरा रही थी मध्य प्रदेश में, कर्नाटका में, गोवा में, उत्तराखंड में, तब केजरीवाल जी बिल्कुल चुप थे, वो कभी एक शब्द नहीं बोले। जब राहुल जी के अगेंस्ट ईडी की कार्रवाई हो रही थी, सोनिया जी के अगेंस्ट हो रही थी, केजरीवाल जी तब भी चुप थे। ये सोचने वाली बात है ना, तब उनको वो लोकतंत्र की हत्या नजर नहीं आ रही थी। तो कहीं ना कहीं उनके पुराना जो आचरण रहा है उनसे संशय पैदा होता है। जब पिछली बारी पटना में ऑपोजिशन की मीट हो रही थी, उन्होंने वो फिर अपने बारे में बनाने की कोशिश की। उस समय जरूरत नहीं थी, जब कांग्रेस ने कह दिया था कि जब स्ट्रैटेजी मीट हमारी होगी जो पार्लियामेंट सेशन से पहले, उस समय हम डिसीजन लेंगे। कांग्रेस तो उसी डिसीजन पे कायम है। तब इन्होंने इसको अपने बारे में बनाने की कोशिश की। देखिए, वो उस मीटिंग में आए, मीटिंग के बाद एकदम से उनका स्टैंड चेंज हो गया और पूरी चीज उन्होंने आके ये बोली कि भाई मैं अग्री नहीं करता, कांग्रेस ने ऐसा नहीं किया। वो क्या दिखाना चाह रहे थे? मुझे लगता है मोदी जी के इशारे पे, अब ये मेरा कयास है और जिसके बड़े अच्छे प्रमाण मैं आपको दे सकता हूं जो मैं ये चीजें बोल रहा हूं कि भाई उसलिए
प्रमाण है तो सच होगा, आप कह रहे हैं।
देखिए, बिल्कुल आप आचरण देख लीजिए ना, उससे ये संदेश देने की कोशिश की कि ऑपोजिशन में यूनिटी नहीं है। संदेश तो यही गया ना, तो उससे फायदा किसका कर रहे थे केजरीवाल जी? मोदी जी का फायदा कर रहे थे। मुझे लगता है अब कांग्रेस हैज कॉल्ड his bluff.
अब इनका आचरण, अब ये दुविधा में फंस गए हैं। अब ये फिर कुछ ना कुछ पैंतरा मुझे लगता है कुछ दिनों में होगा जिसमें ये फिर ऑपोजिशन यूनिट को डिरेल करने की कोशिश करें।
आपने कहा कि उनका अब असली रंग सामने आएगा, तो क्या है असली रंग केजरीवाल जी का? थोड़ा
देखिए, मैंने कहा असली रंग उनका जो मुझे लगता है ये है कि वो मोदी जी के इशारे पे काम करते हैं, या तो दबाव है उनके ऊपर। और वैसे भी उन्होंने हमेशा देखिए जब वो अन्ना मूवमेंट हुआ था सबसे ज्यादा सपोर्ट करने वाले आरएसएस वाले थे, इनका आरएसएस से बहुत पुराना रिश्ता है। तो मुझे लगता है ये मोदी जी के प्लांट भी हो सकते हैं ऑपोजिशन में, और मैं तो ऑपोजिशन पार्टीज को भी बोलूंगा इनके आचरण जरा इन पर थोड़ी गहरी निगाह रखें, सिर्फ ये कहना चाहता हूं।
अच्छा, एक सवाल आखिरी आपसे, आ, अब जो ये नेशनल यूनिटी ऑपोजिशन यूनिटी के नाम पर आ, आम कांग्रेस पार्टी ने फैसला किया है कि वो ऑर्डिनेंस का विरोध करेंगे, क्या ये सा, ये सारी रिलेशनशिप आगे चलकर कोई पॉलिटिकल अलायंस में भी देखने को मिल सकती है? क्योंकि जो बड़ा अल्टीमेट एम है विपक्षी एकता का वो तो यही है ना कि हम सब मिलकर चुनाव लड़े, मोदी जी को हराएं।
देखिए, एक फर्क है, ये जो ऑर्डिनेंस का हम विरोध कर रहे हैं ये इसलिए कर रहे हैं, ये
पहला स्टेप अगर कोई कुछ लोग कह रहे हैं
आपने ये कहा ऑपोजिशन यूनिटी के लिए हम इसका विरोध कर रहे हैं ऑर्डिनेंस का, नहीं, क्योंकि बीजेपी मोदी के अंडर और बीजेपी वैसे भी एक तानाशाह तरीके से काम करती है, सरकार को लोकतंत्र, जो लोकतांत्रिक सरकारें होती हैं उनको गिराने का काम करती है, उसकी वजह से हम इसका विरोध कर रहे हैं। मेन मुद्दा ये है, ये प्रिंसिपल स्टैंड है कि भाई ये देश के विरोध में है, ये दिल्ली के राज्य के विरोध में है, ये जो ऑर्डिनेंस आए, इसलिए हम विरोध कर रहे हैं। इसका केजरीवाल जी से कोई लेना देना नहीं है। वो देखिए दिक्कत क्या है केजरीवाल जी की, वो हर चीज अपने बारे में बनाना चाहते हैं। एक आदमी जिसका एक एमपीए ले दे के मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा।
अलायंस के बारे में थोड़ा बताइए, इसका जो अल्टीमेट एम है विपक्षी एकता का वो तो यही है ना कि हम सब मिलकर चुनाव लड़ें, सीट शेयरिंग हो, अलायंस हो एक, एक नेशनल लेवल पर और अल्टीमेटली बीजेपी को हराया जाए। तो क्या दिल्ली में पॉसिबिलिटी है? आप उपाध्यक्ष हैं पार्टी के।
देखिए, देश में एक अलायंस है इस समय, वो अलायंस है लाइक माइंडेड लोगों का जो देख रहे हैं मोदी जी की जो तानाशाही देश में हो रही है। तो देश की जनता है वो भी हमारे साथ इसी अलायंस में है कि बीजेपी की सरकार को उखाड़ा फेंका जाए। इसके लिए हमें स्ट्रैटेजी के तहत भी काम करना पड़ेगा। कुछ राज्य जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान जहां अलायंस की जरूरत नहीं है, कुछ कुछ स्टेट्स है जैसे तमिलनाडु, बिहार, महाराष्ट्र जहां हमारा अलायंस इन प्लेस है। जैसे कर्नाटका में शायद अलायंस की जरूरत अब ना पड़े, कुछ स्टेट्स है जहां अलायंस की जरूरत पड़ेगी, तो उसके लिए बातचीत चल रही है। सो जरूरी नहीं है, देखिए जरूरी नहीं है आप पार्टी उसका हिस्सा बने, ये ये तो उनकी मंशा है ना। मुझे तो ये लगता है उनकी मंशा अभी भी बीजेपी को सपोर्ट करने की, या वो धीरे धीरे आगे पता चल जाएगा।
अच्छा, तो आप कह रहे हैं कि उनकी अल्टीमेट जो मंशा है वो कहीं ना कहीं ये, ये पूरा डिरेल करना, सैबोटाज करना और बीजेपी को फायदा पहुंचाना।
ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उनका जो पुराना आचरण रहा है, जो मैंने आपको एग्जाम्पल्स दिए हैं, वो तो इसी तरफ इशारा करता है। अगर उनको सद्बुद्धि आ जाए तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन मुझे लगता नहीं ऐसा है।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे मुदित अग्रवाल साहब, उपाध्यक्ष हैं दिल्ली कांग्रेस के, साफ तौर पर कहते हुए कि अरविंद केजरीवाल को सपोर्ट करना ऑर्डिनेंस के मामले पर ये कांग्रेस पार्टी का एक प्रिंसिपल स्टैंड है। उन्होंने ये भी कहा कि कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है कि ये जो तमाम चीजें हो रही हैं, जो डिरेल करने की कोशिश हो रही है, ये दरअसल अरविंद केजरीवाल के ऊपर कोई दबाव है बीजेपी की वजह तरफ से, जिसकी वजह से वो ऐसा कर रहे हैं।